तो बॉल्कम बैक तो अधर वीडियो गाइस तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं एमडी ग्राफिक कार्ड और प्रोसेसर के बारे में आज के करन प्राइजिंग में हम लोगो क्या एक बेस्ट कॉम्बो मिल सकता है एमडी में तो ये पूरे वीडियो में हम लोग ये बात करने वाले हैं और हाँ गाइस इस वीडियो इस पॉंसर्ट वाइए एमडी तो चलो जाते हैं अभी देखते हैं लामिंटन रोड में कि क्या प्राइज शाल हुए एमडी ग्राफिक कार्ड और प्रोसेसर के पर वीडि आज की तरण टाइम में अगर हमें एक बजेट और हाइंड पीसी बिल्ड करना रहेगा तो अधर रहुल भाई आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कंप्लीट एमडी प्रोसेसर के बारे में अब्रोसेसर स्टार्ट करने से बले आपके शॉप के वारे हमें आपका शॉप एक्जाक्ली लेमिंटर नोड में आता कि लेमिंटर में हमारा शॉप जो है वेंटर इस के अंदर लोकेड़ है सबसे पहला ही शॉप में जैसे एंटर मारोगे पहला ही शॉप आता है हमारा राइट सलीशन करके है 295 ओम निवास बिल्डिंग ग्राउन फ्लो से पहले देखने जाए अभी मार्केट में कैसा परफॉर्म कर रहा है मतलब हर एक कस्टमर जो देखा जाना एक्चुली 5000 सीरीज बहुत अच्छे मतलब बहुत अच्छा बिल्डप है उसका अभी आगे जाकि 7000 लॉंच होने वाला है 5000 बहुत अच्छा धूम मचा रखे अच्छा सपोर्ट के गेमर्स को एंदी के ग्राफिक काड ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया गेमर्स को परफॉर्मस में बहुत ज्यादा इंक्रीज हो चुका है तो अभी आते है में अगर किसी को सर्फ बिल्ड करना रहेगा समझ लो 60,000 का उनका बजट रहेगा तो AMD में सबसे अच्छा कॉंबो क्या रहेगा तो 60,000 के अंदर 5600X with 6600 ग्राफिक काड के साथ आप जा सकते हो 5600X with 6600 इसके अंदर RAM, SSD, Cabinet, Power Supply हर एक चीज हो जाता है इसके अंदर एक्चुली जो AMD का आप सौफ़र्स भी है जैसे RSR करके रेडियों सौपर्स रेजोलिशन करके एक स बहुत अच्छा मिल जाता है और इसके अंदर एक ऐसा भी FSR करके FSR Fidelity FX Super Resolution करके इसके अंदर भी Games के अंदर बहुत अच्छा FPS बूस्ट हो जाता है इसके अंदर पीसेशन बूस्ट करके भी रहता है 2.0 इसके अंदर जो प्रोसेसर जो AMD के प्रोसेसर रहता हो ऑटोमेटिक कर सकते हैं बूस्ट कर सकते हैं प्रोसेसर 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 बूस्ट कर सकते हैं तो यह हो गया 50-60,000 तक 50-60,000 के रेंच पे अभी आते 1,000,000 के रेंच पे 1,000, जो तो इसके लिए के साथ खंव के अपक्रेशन के अन्दर पूरो अच्छा पीसिल कर देजाए ता विए एक जड़ा में स्पेसिफाय करके बता ने यह एक्जाक्लीए रहते हैं तो पर बसक्षार के अदर प्रफॉर्मेंस एदिटिंग रेंडर पर बॉस्ट हो जाता है यह चीज़ का बहुत पड़ता है यह आर्स होगा है फैसर मतलब फैनलेटी एक्प्र तो अभी आते हैं 1,50,000 के budget में 1,50,000 के अगर कि इसका budget रहेगा तो वो क्या-क्या चीज के लिए चीज के लिए जो 1,50,000 ता बिल्ड है 5950X 6900XT के साथ आप जा सकते हो यह बहुत ज्यादा बीस्ट परफॉमंस के इसाथ से बहुत ज्यादा अच्छा मिल जाता है और खेलते हैं गेम्स खेलते हैं हमें background noise बहुत आता है AMD का background noise suppression एक बहुत ही अच्छा टूल है जिससे हम लोग हमारे nearby surroundings के background noise को control कर सकते है noise cancellation में भी बहुत यूज होता है और जो main चीज बहुत लोग हमें पूछते हैं कि यार कौन सा GPU लेना चाहिए AMD में currently बहुत सारे GPU अभी ब सबसे best budget में value for money जो GPU है अभी के टाइम पे AMD में चल रहा है वो RX 6600 है बहुत ही अच्छा pricing में चल रहा है pricing हम लोग देखेंगे वीडियो में आखे कि क्या pricing चल रहा है RX 6600 के और हां guys हम लोग ने FSR 2.0 के बारे में तो आपको बता दिया but FSR 2.0 के supported games के बारे में आगर बताने जाओ तो Microsoft Flight Simulator एक बहुत ही अच्छा गेम है जो अभी के टाइम पे FSR 2.0 को support कर रहा है Microsoft Simulator के साथ ही साथ 110 प्लस games है जो FSR 2.0 support कर रहा है अभी के टाइम पे जिसे की God of War हो गया For Spoken हो गया Hitman 3 हो गया ऐसे बहुत सारे games है जो FSR 2.0 support कर रहा है जिसमें हमें additional FPS मिलते है और साथ ही साथ एक बहुत ही smooth game playing experience मिलता है और गाइस AMD के जितने भी 5000 series के processors आते है वो सारे unlock processors रहते है Windows 11 को support करते है and while playing games while editing a video AMD की smart access memory हमें 15% performance boost देती है जिससे हमारे editing work जड़ा fast हो जाते है rendering time जड़ा कम हो जाता है जिससे एक smooth editing experience मिलता है प्लस यह जितने भी सारे चीज़े है यह हम लोग AMD की utility software के अंदर हम लोग पूरे monitor कर सकते हैं जैसे की CPU usage, CPU voltage क्या आ रहा है और कितनी course editing के time पे use हो रहे है यह सारे चीज़ हम लोग AMD की utility software के अंदर monitor कर सकते हैं ट्रैक कर सकते हैं कि क्या हमारा CPU हमें performance दे रहा है तो रह यह होगे dedicated processors औं GPUs के बारे में AMD famous है उनकी integrated technologies के उबर integrated G-series जो प्रोसेसर आते हैं उनके उसके उपर AMD बहुत ज्यादा famous और बहुत लोग G-series integrated series use करते हैं अभी अगर देखने जाए 40-50,000 के range में सबसे अच्छा PC अगर हमें बनाने जाए तो 50,000 अब देखाए 5600G 5600G बहुत ज्याद अच्य प्रोसेसर है इसके का SSD हो जाता है cabinet power supply हर एक चीज के साथ यह बहुत जाद अच्छा बन जाते हैं और mostly budget gamers है वो 5600G के साथ जाते हैं then AMD के अंधर एक्चुली लाइन अप है बहुत सारे GK से साब से प्रोसेसर बहुत सारा लाइन अप है 3200G, 4600G, 4650G, 5600G, 5700G, Ryzen 7 का 5700G यह सब बहुत लाइन पर चैसा performance share है वैसा मिल जाते हैं तो यह हो गया PC बीटिज के बारे में अभी आएटे प्राइसिंग के उपर currently AMD हमें प्रोसेस में क्या क्या प्राइसिंग कर रहा है जो अभी एक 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 प्रोसेसर राइजन 5600X जैसे आप देख सकते हो राइजन 5600X आजक्स अष् पर देखने को मिल जाता है PCI Gen 4 सपोरीड है इसके अंदर B550 के साथ आप मदबोट पैर करो तो परफॉमंस और ग्राफिक कार्ड जैन 4 वाला डैसे डबल डबल ज़रो लो परफॉमंस बहुत जादा इंक्रीज हो जाएगा यह हुआ 5600X के बारे में जी वाला प्रोसेसर आता यह परता आपने को 23,600 वीज का यह हुआ 5700X इसके अंदर सेम तुसे में 5800X राइजन 7 5800X वो परता आपने को 27,000 वीज का ओके और 5800X 3D करके एक सरक नया प्रोसेसर रहा है 5800X 3D मेरे पास 5800X 3D इसके अंदर में 100MB का कैची है गेमर्स के लिए बहुत जादा सपोर्ट र है वो सारे हम लोग इसमें कवर कर लिए जुक है सब कुछ कवर कर चुके है बाकि राइजन 9 विया था 5900X वो परता 33,500 रुपीज का 5950X परता 46,000 वीज का ओके तो यह होगी प्रोसेसर के बारे में अभी आते ग्राफिक काड्स में ग्राफिक काड्स में अपके अपके वीज के तरफ से RX 66008GB का ग्राफिक कार है यह परता आपने को 24,500 रुपीज का 8GB का ग्राफिक कार है इसके बार में RX 6600XT वो परता है 31,000 रुपीज का AMD के तरफ से 6800XT देखने जाए जाए तो 56,000 रुपीज का आता है हो थैंक्यू सो मज रूल भै हमें इतने सारे प्रोसे जो कैसे मारे प्रोसेसर और ग्राफिक काड़ सामने तरफ की आपकर आफ तो यह बाख रहे चार आप करो चैनल को सब्सक्राइब करो मिलता अपको नेक्स वीडियो में दबते के लए बाए टेक के एर और विशेस कम ठोगाई बाभै